कई बार हमारा ये कंसर्न होता है कि आपका पीरियड तो बिल्कुल सही टाइम पे आ रहा है, नियमित आ रहा है, लेकिन फिर भी आपकी प्रेगनेंसी नहीं रुक पाती है। और आपके पीरियड नियमित होने के बावजूद भी अगर आप ovolution का ख्याल रखती हैं, ovolution के टाइम पे अगर आप रिलेशन प्लान करती हैं, फिर भी आपका बेबी conceive नहीं हो पा रहा है, तो उन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। कई बार सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगर आपकी रिपोर्ट अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, फिर भी आपको कई महीने हो गए हैं, पाँच छः महीने, आठ महीने बीत गए हैं और फिर भी आपका conceive नहीं हो पा रहा है, तो कुछ ऐसी छोटी छोटी सी मिस्टेक है जो कि आप करते हैं जिसकी वजह से आपका अगेन पीरियड आ जाता है और प्रेगनेंसी नहीं रुक पाती है। तो उनमें से अगर मैं लिस्टिंग करूं तो लिस्ट में बहुत सारे लिस्ट आएंगे, लेकिन कुछ पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर समराइज़ किया है। अगर आप इस तरह की गलतियां करते हैं तो आज से ही आपको ये गलतियां नहीं करनी है, बिल्कुल अवॉइड कर देनी है। अगर मैं नॉर्मल साइकिल की बात करूं, जैसे कि अट्ठाईस से तीस दिन की जो साइकिल होती है उसको हम लोग नॉर्मल कंसीडर करते हैं, उसके हिसाब से आप ovolution डे निकालते हैं, उस टाइम पे रिलेशन प्लान करते हैं। लेकिन करीब एक हफ्ते के बाद, यानी कि अगर मैं बीसवें दिन के बाद की अगर मैं बात करूं तो बीसवें दिन के बाद से आपके शरीर में implantation का कार्य शुरू होता है। ये जो implantation होती है उसका मतलब होता है कि आपका शिशु आपके गर्भाशय में चिपकने वाला है, चिपक रहा है। और ये जो आरोपण होता है ये आपकी प्रेगनेंसी का बिल्कुल शुरुआती चरण होता है, एक तरह से आप कह सकते हैं, क्योंकि जब तक आपका implantation नहीं होता है तब तक आपकी प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। तो आपकी प्रेगनेंसी की जो स्टार्टिंग पॉइंट होती है वो होती है implantation. लेकिन अगर किसी कारणवश आपकी कुछ छोटी-छोटी गलतियां से अगर implantation successful नहीं होती है, इसी के वजह से आपको पीरियड्स दोबारा आ जाते हैं और आपका प्रेगनेंसी वहाँ पर कंसीडर नहीं होता, कंफर्म नहीं होता है। तो पहली जो बहुत बड़ी मिस्टेक होती है वो होती है आपके इन्वायरमेंट में चेंज आना। कई बार जिस तरह से आप अपने नॉर्मल रूटीन में रहते हैं आप अनुकूलित होते हैं, लेकिन वहीं पर अगर आपने लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग कर ली, कुछ ऐसे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अब अगर आपने ले लिए, काफ़ी ज़्यादा अगर आपकी रूटीन में परिवर्तन आ गया, तो ऐसा माना जाता है कि आपका जो भी implantation का ये जो टाइमिंग है, यानी कि आपके पीरियड जिस दिन आया है उस दिन से लेके बीसवें दिन के बाद से जो ये एक हफ्ता होता है, इस टाइम पे implantation हो रही होती है। लेकिन अगर सडन आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस आ रहे हैं, इन्वायरमेंट में बदलाव आ रहा है, आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले लिए या फिर अपने शरीर को बहुत ज़्यादा अगर आपने थका लिया, तो इससे आपका implantation कई बार फेल हो सकता है, क्योंकि आपको रीज़न नहीं पता है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन जितनी भी पॉसिबिलिटी है, जिस जिस कारण से अगर आपका implantation नहीं हो पा रहा है, उन सारी पॉसिबिलिटी को आपको ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि कई बार जब महिलाओं को हल्की फुल्की सी फीवर महसूस होती है, क्योंकि जब अगर आपका implantation होता है इम्प्लांटेशन के दौरान भी महिला को हल्की फुल्की फीवर जैसी फीलिंग होती है। अगर इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो गया तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हल्की फुल्की फीवर में या थोड़ा सा अगर आप डल फील कर रहे हैं तो होता क्या है कि कई बार जाने अनजाने आप कुछ ऐसे मेडिसिन ले लेते हैं जिसका दुष्प्रभाव आपके गर्भस्थ शिशु पे पड़ता है और आपकी जो रुकी हुई प्रेगनेंसी होती है वो भी डिस्कार्ड हो जाती है। तो बिना किसी आपको जानकारी के, अगर आपको नहीं पता है, आपको तो ये बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है कि आप, आपकी प्रेगनेंसी रुकने वाली है, तो ऐसे केस में आपको बिना डॉक्टरी सलाह से कोई भी मेडिसिन अपने मन से नहीं लेनी है। नॉर्मल डेज की बात अलग होती है, लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो आपके लिए कौन सी छोटी चीज़ें नुकसानदायक हो सकती हैं इसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते हैं। वहीं पर अगर मैं छोटी चीज़ की बात करूं तो डेली रूटीन में अगर आपकी जो हैबिट रहती है वो होती है तीन से चार कप कॉफ़ी का या फिर चाय का सेवन करना। चाहे गर्मियां हो रही हों या फिर बरसात हो रहे हों, बहुत सारी लेडीज़ को ये आदत होती है कि सुबह से लेकर शाम तक उनको एट लीस्ट दो कप कॉफ़ी या चाय ज़रूर चाहिए होता है। अब ये जो कॉफ़ी और चाय होता है उसमें आपको भरपूर मात्रा में कैफीन मिलता है। कैफीन अगर आपके शरीर में जाती है तो जो इम्प्लांटेशन का काम होता है उसमें स्लो डाउन आता है और कई बार ये आपकी इम्प्लांटेशन को फेल करने की भी ताकत रखता है। अगर आप बहुत ज़्यादा कैफीन का सेवन करते हैं तो आपका इम्प्लांटेशन फेल हो सकता है। तो कोशिश ये करिए कि जिस टाइम पे अगर आपका इम्प्लांटेशन के अराउंड अगर आप चल रहे हैं तो अपने कॉफ़ी के इंटेक को या चाय के इंटेक को आप कम कर दीजिए। कॉफ़ी हो सके तो आप इसको स्ट्रिक्टली अवॉइड करिए, लेकिन अगर आपको चाय पीने की आदत है, अगर आपको उसके बिना रहा ही नहीं जा रहा है तो आप बिल्कुल एक से दो सिप या एकदम छोटी सी क्वांटिटी में आप चाय का सेवन कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अंतर क्रिएट कर सकती है। कई बार हमारी छोटी छोटी सी चीज़ें जो हम लोग डेली लाइफ में करते हैं उसका दुष्प्रभाव आपको लंबे समय पे देखने के लिए मिलता है। उसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, यहाँ पर सारा डिस्कशन नहीं करूँगी, लेकिन जो मेन मेन पॉइंट्स है उसको मैंने समराइज करने की कोशिश की है और इन बातों को आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। वहीं पर अगर मैं फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं तो कई बार लोग इसे टोटका समझ सकते हैं या फिर इसको अंधविश्वास समझ सकते हैं, आपको जो समझना है समझ लीजिए। लेकिन कई बार अगर आप इम्प्लांटेशन के दौरान Hairwash को करती हैं तो Hairwash करने से क्या होता है कि आपकी बॉडी के टेम्परेचर में परिवर्तन आता है, साथ ही साथ जो जितने हार्मोन जो रिलीज होने चाहिए थे आपकी इम्प्लांटेशन के टाइम पे, जो कि प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल का उस टाइम पे हाई होना ज़रूरी होता है ताकि आपकी प्रेगनेंसी सस्टेन हो सके, उस टाइम पे अगर आपने Hairwash किया है तो होता क्या है कि जो आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उसकी फंक्शनिंग थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाती है और प्रॉपर मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन के मात्रा आपको नहीं निकल पाती है और इतने हार्मोन रिलीज नहीं हो पाते हैं। तो कई बार अगर हार्मोन भी आपका सही रूप से नहीं निकलता है उसकी वजह से इम्प्लांटेशन फेल होने की शिकायत होती है, तो आपको Hairwash स्ट्रिक्टली बंद कर देना चाहिए।
अब Hairwash कैसे करना चाहिए, कब बंद करना चाहिए और कब से स्टार्ट करना चाहिए, उसके लिए सेपरेटली मैंने वीडियो बनाया है जिसको मैं एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी, तो देखना मत भूलिएगा। फिर भी अगर आपको मन में कुछ कंफ्यूजन रहती है, कुछ लगता है कि Hairwash में और क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, आपको बातें समझ में नहीं आ रही हैं, अगर जो भी चीज़ें आपको अगर लगेंगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी, ताकि हमारा जो मेन मकसद है, आपका मेन मकसद और हमारा मेन मकसद यही है कि जल्दी से जल्दी आपकी प्रेगनेंसी conceive हो, क्योंकि आपके लिए हर एक महीना बहुत भारी पड़ रहा है। तो मैं बस उम्मीद यही करती हूँ कि जल्दी से जल्दी आपकी प्रेगनेंसी conceive हो और हेल्दी प्रेगनेंसी के साथ आप conceive हो। इसी दुआ के साथ अब ये वीडियो एंड करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.